Doston, क्या आप जानते हैं कि ऑनलाइन credit card apply करने के लिए कितना CIBIL score रिक्वायरमेंट है? क्या आप जानते हैं कि ऑफलाइन अप्लाई करने पे कितना CIBIL score रिक्वायरमेंट है? और क्या आप जानते हैं कि credit card online apply करने पे कितनी जल्दी आता है और ऑफलाइन अप्लाई करने पे कितनी जल्दी आता है या कितना लेट लगता है, टाइम लगता है आपको carddelivery में? इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और चैनल पर अगर हमारे नए हो तो please subscribe my channel SHAMSHAD SHAIKH, ताकि इस तरह का वीडियो आप लोग को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि अगर आप ऑनलाइन credit card apply करते हैं तो कितना CIBIL score रिक्वायरमेंट है। तो फ्रेंड्स, बेसिकली अगर आप किसी भी बैंक का credit card apply कर रहे हैं, ऑनलाइन अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, तो वहाँ पे मैं बता दूं आपको 750 CIBIL score आपका रिक्वायरमेंट है। अगर आपका ऑनलाइन प्रोसेस हो रहा है तो किसी भी बैंक का, तो 750 CIBIL score रहना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ आपकी बाकी रिक्वायरमेंट भी देखी जाती है, जैसे कि आपका लोकेशन कहाँ पे आप रहते हो, उसके अलावा आपका इनकम प्रूफ भी देखा जाता है और उसके साथ साथ बाकी के डिटेल्स भी चेक की जाती है, जैसे एज क्राइटेरिया हो गया और बाकी अदर चीज़ें भी चेक की जाती हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप ऑफलाइन अप्लाई कर रहे हो तो उसमें कितना CIBIL score रिक्वायरमेंट है। तो फ्रेंड्स, जनरली अगर आप ऑफलाइन अप्लाई कर रहे हो किसी फिज़िकल एप्लीकेशन बैंक का, आप किसी बैंक के लिए अप्लाई कर रहे हो credit card, फिज़िकली उसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हो बैंक में, ब्रांच में जाके या किसी एग्जीक्यूटिव को आप साइन अप करके दे रहे हो एप्लीकेशन, तो वहाँ पे मैं बता दूँ फ्रेंड्स, आपका अप्रूवल रेशियो बढ़ जाता है एज़ कंपेयर टू ऑनलाइन। क्योंकि अगर कुछ अप्रूवल वगैरह अटैचमेंट करना होता है तो वो जो बैंक एग्जीक्यूटिव रहते हैं वो मेल सीनियर को मेल डाल के अप्रूवल लेके उसमें अटैच करके वहाँ पे आपका अटैच कर दिया जाता है एप्लीकेशन के साथ और वो एप्लीकेशन प्रोसेस हो जाता है। जैसे कि आपका एज आपका कम है, एक साल कम है आपका एज, लो एज अप्रूवल लगता है। उसके अलावा फ्रेंड्स आपका इनकम, लो इनकम अप्रूवल लगता है। और उसके अलावा फ्रेंड्स जैसे कि आप आ, बाकी की चीज़ें जैसे रेसिडेंस का आपका लोकेशन, आपका इनकम वगैरह बहुत अच्छा है, आपका एज भी, एज का एज क्राइटेरिया में भी फिट हैं आप, और इसके अलावा आपका बाकी सारी चीज़ें फिट हैं, आप कार्ड को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं आप, बट आपका लोकेशन जहाँ पे आप रहते हो वो नेगेटिव एरिया है, तो उसका भी अप्रूवल सीनियर को मेल डाल के वहाँ से अप्रूवल लिया जाता है और उसके बाद अप्रूवल आते ही आपका एप्लीकेशन प्रोसेस में कर दिया जाता है।
तो ये फ़ायदा होता है फ्रेंड्स। अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करते हो तो मैं बता दूं तो वहाँ पे आपको सात सौ, seven hundred out of nine hundred में से अगर आपका सात सौ CIBIL Score है, अदर एलिजिबिलिटी है, अगर उसमें आप फिट होते हो तो आपका कार्ड इजीली अप्रूव्ड हो जाएगा। अगर कुछ चीज़ें अप्रूवल के लिए पेंडिंग है तो वहाँ पे अप्रूवल लेके वो एप्लीकेशन के साथ अटैच करके आपका अप्रूवल ले लिया जाएगा। अगर ऑनलाइन अप्लाई करते हो तो फ़ायदा ये होता है कि आपका एप्लीकेशन बहुत जल्दी प्रोसेस होता है और वेरिफिकेशन वगैरह भी जल्दी होता है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं बता दूं कि आपका कार्ड डिलीवरी भी जल्दी होता है, क्योंकि फिज़िकली कुछ काम रहता नहीं है, वहाँ पे डिजिटली अप्रूवल आता है, आपका सिस्टम खुद से अप्रूव करता है। यहाँ पे फिज़िकल एप्लीकेशन में कैसा होता है फ्रेंड्स कि आपका एप्लीकेशन जैसे आप लॉगिन करते हो वहाँ पे आपका एप्लीकेशन फिर एप्लीकेशन प्रोसेस होता है, फिर वहाँ पे CIBIL Score चेक किया जाता है, फिर इनकम चेक किया जाता है, वो सारी चीज़ें चेक की जाती है। बट यहाँ पे फ्रेंड्स डिजिटल में इंस्टेंट मालूम पड़ जाता है आप एलिजिबल हो या नहीं हो, उसके बाद ही एप्लीकेशन प्रोसेस होता है। वहाँ से आप डायरेक्ट आपका credit card वेरिफिकेशन होने के बाद, आपका सारा कुछ कंप्लीट होने के बाद डायरेक्ट आपका आ, कार्ड बुकिंग के लिए भेज दिया जाता है फ्रेंड्स आपका। तो फ्रेंड्स अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हो तो छः से सात दिन में आपका कार्ड डिलीवर हो जाएगा। अगर आप फिज़िकल अप्लाई कर रहे हो तो सात से दस दिन के अंदर आपका कार्ड आ जाता है। अगर कुछ लेट हो गया आपका वेरिफिकेशन में या बैंक हॉलीडेज़ में, बैंक हॉलीडेज़ था, बंद था, आपका कुछ एप्लीकेशन किसी डॉक्यूमेंटेशन के लिए पेंडिंग रह गया, तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बता दूँ यहाँ पे आपका एप्लीकेशन होल्ड पे हो जाता है। जो स्टेज पे जाके रुका रहता है वो एप्लीकेशन वहीं पे रुका रहता है जब तक वो उस चीज़ को जो उसका रिक्वायरमेंट है वहाँ पे फुलफ़िल नहीं किया जाता है, उसके आगे एप्लीकेशन आपका प्रोसेस होगा नहीं। अगर विद इन वन मंथ के अंदर अंदर फ्रेंड्स अगर आपका वो डॉक्यूमेंट नहीं दिया गया जो इनकम्प्लीट था तो सेल्स रिजेक्ट कर दिया जाता है एप्लीकेशन। फिर कुछ दिन तक आपको इन प्रोसेस इन प्रोसेस दिखता है, उसके बाद आपको एप्लीकेशन डिक्लाइन दिखता है। तो फ्रेंड्स जो कार्ड का टाइमिंग, जो डिलीवरी है वो छः से सात दिन, ज़्यादा से ज़्यादा अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर आपको कार्ड आपके हाथ में आ जाना चाहिए, चाहे ऑनलाइन अप्लाई करो चाहे ऑफलाइन अप्लाई करो। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो thank you so much for watching my video. हम मिलेंगे ऐसी हेल्पफुल वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.